जैश्री राध है, पुझेश्री सद्गुर्दे भगवान के चर्णों में प्रणाम कल्यान पत्रिका से भगवान के नाम की महिमा कुछ लोग यह शंका करते हैं कि भगवान का नाम बार-बार लेने से क्या लाब है बात यह है कि राध दिन के 24 घंटों में हमारा जो कुछ है सब भगवान की कृपा से है भगवान के बिना हमारा कुछ भी नहीं है गोस्वामी तुलसिदाजी ने विनय पत्रिका में कहा है कि प्रभु तुम बहुत अनुग्रह कीनो अर्थात तुलसिदाजी कहते है हे प्रभु आपने इस दास पर बड़ा नुग्रह किया जो इसे देवताओं को भी दुरलभ यह मनुष्य देह दिया हमारे यदि करोड मुख हो तो भी हम भगवान के उपकारों का वर्णन नहीं कर सकते फिर भी मनुष्य इतना मुर्ख है कि ऐसे परम दयालु प्रभु को भी वह छण मात्र भी नहीं भजता इस मन को साड़े तेईस घंटे मनमानी तौर पर उचल कूद करने दो इस मन को साड़े तेईस घंटे मनमानी तौर पर उचल कूद करने दो कम से कम आदा घंटे तो इसे बांध कर रखो जिस समय तुम भगवान के सहस्त नाम का पाट करोगे कम से कम उस समय तो तुम्हें और और बातों का ध्यान नहीं आएगा भगवान का ही ध्यान आएगा तेज बुखार की हालत में जब तक हमारे सिर में बर्फ की ठंडी पट्टी बंधी रहेगी तब तक हमें सुख और शान्ती मिलती रहेगी जियों ही हमने उस पर बर्फ रखना छोड़ा कि फिर दाह शुरू हो जाएगा इसी प्रकार जितने छणों तक हम भगवान के मंगल में नाम की आवरती करते रहेगे तब तक हमें अपार शान्ती और आनंद मिलता रहेगा और हमारा मन पाप और दोशों से बचा रहेगा इसलिए कम से कम दिन में दो बार दस दस पंदरा पंदरा मिनट तक भी यदि हम नाम इस मरन का भ्यास करेंगे तो उससे हमें मन को निग्रहित करने में बड़ी सहायता मिलेगी मैं जिस समय विष्णु सहस्तिनाम का पाठ करता हूँ उस समय मेरी व्रत्तियां सब और से खिचकर भगवान में लग जाती है मनुष्य भगवान के समर्ण मातर से निर्भय हो जाता है इसलिए हम सब को चाहिए कि भगवान के नाम का नित्य नियम पूर्वक जब करें जब किस प्रकार होना चाहिए इसका आदर्श आप लोग संसार के सामने रख रहे हैं ऐसा तुलसिदाजी महराज ने कहा है पै अहार फल खाई जपू राम नाम शटमास सकल सुमंगल सिद्धि सब करतल तुलसिदास आप लोग वही कर रहे हैं राग द्वेश लोब को छोड़कर जीब के चटोरे पन को त्याग कर तपस्या करने से और साथ ही साथ भगवान के नाम का जब करने से किस पापी का पाप नहीं छूटेगा और किस पुन्यात्मा का पुन्य नहीं बढ़ेगा अतय यथा लाब संतुष्ट रहकर साधक लोग फिर इस जप यग्य में शामिल हो यही मेरी आकांशा है जैश्री राथे